Hello friends, welcome to online Adda for study one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। एक बार फिर से दोस्तों आप सभी के बीच हाजिर हूँ, जहाँ पे हम बात करेंगे UPTET 2019 की परीक्षा तिथि को लेकर। तो तमाम दोस्तों वायरल अपडेट आप सभी के सामने मिली होंगी। आपको उनतीस तारीख को लेकर कल रात को मैंने बता दिया था कि दोस्तों कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन उसको लेकर नहीं है, लेकिन अब दोस्तों ऑफिशियल डेट के बारे में बता दिया गया है। खुद सचिव ने दोस्तों इसकी डेट की जानकारी दी है। उसके बाद हम बात करेंगे शिक्षक भर्ती में विलंब क्यों। उसके बाद हमारी अगली अपडेट होगी दोस्तों राज्य सेवा योजना को कैबिनेट से मंजूरी मिल चुकी है। अब दोस्तों सीधी भर्ती के थ्रू भरे जाएंगे तिरानवे फीसदी पद। तो कहने का मतलब दोस्तों अब सीधी भर्ती से पद भरे जाएंगे लोक सेवा आयोग के द्वारा। साथ में शिक्षक भर्ती आवेदन तिथि बढ़ गई है और असिस्टेंट प्रोफेसर की हम बात करें तो ONLINE काउंसलिंग की तारीख भी बढ़ा दी गई है। क्यों बढ़ा दी गई है आप सभी को पता है कि इंटरनेट सेवाओं की दोस्तों परेशानियों को देखते हुए ये दोस्तों जो कदम है वो उठाया गया है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यूपी टीईटी के बारे में, लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे आज दोस्तों क्रिसमस डे है, तो merry Christmas to all of you guys. मुझे उम्मीद है दोस्तों आप सभी को कहीं ना कहीं क्रिसमस काफ़ी अच्छा नहीं रहा होगा। उसका रीज़न आप सभी को पता है कि अगर भर्तियाँ पूरी हो जाती समय पर तो कहीं ना कहीं दोस्तों आपके लिए हर एक त्यौहार काफ़ी रंगीन हो सकता था। उम्मीद करते हैं दोस्तों आने वाले समय के अंदर एक नया साल आप सभी के लिए नई ऊर्जा लेकर के आएगा। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों हम बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ, जो है यूपी टीईटी के बारे में। तो यूपीटीईटी को लेकर दोस्तों तमाम खबरें आप सभी के सामने आती हैं, लेकिन अब दोस्तों देर शाम को जो है सचिव के द्वारा बता दिया गया है परीक्षा तिथि के बारे में। देख लेते दोस्तों क्या परीक्षा तिथि आप सभी की होने वाली है। तो यहाँ पे आप सभी के सामने टीईटी को लेकर दो अपडेट हैं, दोनों अपडेट दोस्तों हम कवर कर लेते हैं। आप सभी के सामने लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा है जनवरी के अंतिम सप्ताह में, और इसके अंदर लिखा है कि टीईटी अब जनवरी के अंतिम या फरवरी के पहले सप्ताह में। तो टीईटी जनवरी के अंतिम सप्ताह में संभव है शिक्षकों के तबादले कार्यक्रम शुरू होगा। इसी वजह से दोस्तों जो टीईटी परीक्षा को लेकर यहाँ पर थोड़ा आपको इंतजार करना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 और परिषदीय स्कूलों के सहायक अध्यापक के तबादला नीति 2019 प्रदेश में नागरिकता कानून संशोधन कानून के विरोध में हुए उपद्रव व हिंसा की भेंट चढ़ गई है। टीईटी 2019 अब नए वर्ष 2020 में होगी और तबादलों के लिए नया कार्यक्रम जारी किया जाएगा। बेसिक शिक्षा विभाग ने नया कार्यक्रम जारी करने की तैयारी शुरू कर दी है। टीईटी के लिए 22 दिसंबर को दो पालियों में दोस्तों परीक्षा होनी थी, आप सभी को इसके बारे में पता है। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें जो सचिव ने जानकारी दी है, उपद्रव के चलते 20 दिसंबर को टीईटी स्थगित कर दी गई थी। पीएनपी सचिव की अगर बात करें अनिल भूषण चतुर्वेदी ने कहना है कि जो परीक्षा है वो नए साल में कराई जाएगी। जनवरी के अंतिम सप्ताह या फरवरी के प्रथम सप्ताह में दोस्तों परीक्षा हो सकती है। अब कहीं ना कहीं दोस्तों उनतीस तारीख को लेकर तो आपके मन का डाउट क्लियर हो चुका होगा। अब अगर बात करें दोस्तों जनवरी के अंतिम सप्ताह के अंदर, तो अंतिम के अंदर शायद जो संडे पड़ रहा है दोस्तों छब्बीस तारीख का है, उन्नीस तो नहीं है लेकिन उन्नीस हो सकता है दोस्तों, पाँच से दस परसेंट आप उम्मीद लगा सकते हैं उन्नीस तारीख को, लेकिन छब्बीस तारीख को दोस्तों जो है अंतिम सप्ताह पड़ रहा है। और उसके बाद अगर बात करें फरवरी के अंदर तो पहला सप्ताह दोस्तों दो तारीख को संडे और साथ में नौ तारीख को है। तो आप कहीं ना कहीं समझ सकते हैं छब्बीस और दो के आसपास दोस्तों आपका एग्जाम होने के ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। लेकिन अगर हम बात करें अगर एक दो दिन आगे पीछे हो जाता है तो नौ या फिर दोस्तों की हो सकती है, लेकिन लास्ट और दोस्तों पहले की हम बात करें तो दोस्तों कहीं ना कहीं 26 जनवरी और साथ में आप सभी के सामने दो को लेकर दोस्तों यहाँ पे एग्जाम हो सकता है, लेकिन 26 जनवरी को चांसेस कम हो सकते हैं परीक्षा को लेकर। बाकी दोस्तों आप सभी को बताएं पीएनबी के ऊपर कुछ भी दोस्तों वो करवा सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों लिखा है विभाग में करीब डेढ़ वर्ष से अंतर जनपदीय तबादले नीति का इंतजार कर रहे हैं। पाँच लाख से अधिक शिक्षकों को भी तबादला आवेदन के नए कार्यक्रम की बेसब्री से इंतजार है। विभाग से परिषदीय स्कूलों सहायक अध्यापकों के अंतर जनपदीय तबादला नीति दो दिसंबर को जारी की थी और बीस दिसंबर से बीस जनवरी दो हज़ार बीस तक ONLINE आवेदन करना था, लेकिन उपद्रव के चलते इंटरनेट सेवाएं बंद हो गई और ONLINE तबादला आवेदन शुरू हो ही नहीं सका और इसकी वजह से दोस्तों विभाग अपर मुख्य सचिव रेणुका कुमार ने बताया कि तबादला नीति का कार्यक्रम जारी किया जाएगा, जिसको लेकर दोबारा से आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों लिखा है टीईटी अब जनवरी के अंतिम या फरवरी के पहले सप्ताह में होने की संभावना है, जो कि मैंने आप सभी को बता दिया दोस्तों कब कब होने की संभावना है, खुद दोस्तों अनिल भूषण चतुर्वेदी जी द्वारा बताया गया है। हालांकि दोस्तों अभी तक फिक्स डेट नहीं हो पाई है, लेकिन फिक्स डेट की अगर हम बात करें तो जनवरी के लास्ट और दोस्तों फरवरी के अंदर जो भी डेटें हो सकती है मैंने आप सभी को बता दी हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अब आप सभी के मन में पहली चीज़ तो ये क्लियर हो चुकी होगी कि अभी दोस्तों टीईटी को लेकर या कल के बारे में परसों कभी भी दोस्तों की खबर निकलती है वो पूरे तरीके से फेक होगी, आप सभी को उस पर विश्वास करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि पिछले कई दिनों से दोस्तों टीईटी को लेकर तमाम खबरें वायरल की जा रही हैं, जिसको लेकर लगातार छात्र इस बात को परेशान है कि अब टीईटी होगा कब, अगर होगा तो हमें कितना समय मिलने वाला है। तो लगभग आप सभी के पास अभी भी हम मैं बात करूँ तो एक महीने से ज़्यादा का समय आप बड़ी अच्छी से अपनी तैयारी को बूस्ट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आप सभी को कहीं ना कहीं रिवीजन करने का समय मिल चुका है, बहुत अच्छे से आप सभी रिवीजन भी कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आप सभी हमारी प्ले लिस्ट में जा सकते हैं, वहाँ पर जाकर के आप सभी पीडीएफ भी देख सकते हैं। साथ में अगर आप बहुत सारे वीडियो देखना चाहते हैं सौ सौ दो सौ दो सौ क्वेश्चन के, उनको भी देखिए। अगर आप उनकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं online Adda for study dot com, वहाँ पर जाकर के आप सही सारी की सारी पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हैं। बढ़ते हैं हम अपनी अगली अपडेट की तरफ, जो कि है दोस्तों राज्य सेवा योजना अधिकारी सेवा नियमावली पर कैबिनेट की मोहर लग चुकी है। क्या है दोस्तों इसके अंदर मैंने आप सभी के सामने थंबनेल में लिखा हुआ है, कैबिनेट ने राज्य सेवा योजना अधिकारी सेवा नियमावली दो हज़ार उन्नीस को जारी करने की अनुमति दे दी है। इसके तहत श्रम विभाग के सेवा योजना के तहत दो सौ तिरानवे फीसदी पद लोक सेवा आयोग के माध्यम से सीधी भर्ती से भरे जाएंगे। वहीं शेष दो सौ शेष सात परसेंट पद दोस्तों पद मुख्यालय और क्षेत्रीय कार्यालय कार्मिकों के पदोन्नति देकर भरे जाएंगे। पूर्व में दोस्तों आप सभी को पता है कि उन्नीस सौ अस्सी नियमावली चला करती थी। भाग तीन में भर्ती के स्रोत में दोस्तों जो तिरानवे प्रतिशत पद दोस्तों सीधी भर्ती से लोक सेवा आयोग के माध्यम से और साथ में छः परसेंट की अगर हम बात करें मुख्यालय और एक परसेंट की अगर हम बात करें क्षेत्रीय कार्यालय लिपिकीय संवर्ग से भरे जाने का प्रावधान था, जिसको लेकर दोस्तों अब बदलाव कर दिया गया आप सभी के सामने। लोक सेवा आयोग के माध्यम से सीधी भर्ती से भरे जाएंगे तिरानवे फीसदी पद। बढ़ते हैं दोस्तों हम अपनी अगली अपडेट की तरफ। अगली अपडेट है दोस्तों आप सभी के सामने।
शिक्षक भर्ती की आवेदन तिथि बढ़ी और साथ में असिस्टेंट प्रोफेसर ONLINE काउंसलिंग के बारे में, और उसके बाद हम बात कर लेते हैं दोस्तों शिक्षक भर्ती के विलंब में। पहले हम इसी में बात कर लेते हैं विलंब क्यों होता है आखिर, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल तो यही है आज के डेट में उत्तर प्रदेश के अंदर। तो बड़ी सी हेडिंग के साथ यहाँ पे लिखा हुआ है विलंब क्यों। अब से लगभग दो साल पहले राज्य सरकार ने जब राज्य के इंटर कॉलेजों में शिक्षकों की नियुक्ति का जिम्मा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को देने का फैसला किया था, तो यह उम्मीद की गई थी कि जल्द ही यह भर्ती प्रक्रिया जो है पूरी कर ली जाएगी, लेकिन इसका भी वही हाल हुआ जो अन्य शिक्षक भर्तियों का हुआ। आयोग ने आनन फानन में परीक्षा तो कराई, लेकिन राजकीय कॉलेजों के अब भी शिक्षकों की कमी का सामना करना पड़ रहा है। डेढ़ से पौने दो साल हो चुका है, यहाँ बात की जा रही है एल टी ग्रेड को लेकर। हाल ये है कि दोस्तों प्रदेश में शायद ही कोई विद्यालय ऐसा होगा जहाँ मानक के अनुसार शिक्षकों की तैनाती हो। ऐसे में पठन पाठन का क्या स्थिति होगी, इसका सहज अनुमान लगाया जा सकता है। अब भी लगभग अगले सत्र में चालीस फीसदी पद दोस्तों जो है कहीं ना कहीं नियुक्ति होने की संभावना नहीं है, क्योंकि वो खाली रह गए, आप सभी को पता है। जिससे तय ये तो तय हो जाता है कि आने वाले दिनों में राजकीय इंटर कॉलेजों में शिक्षकों की किल्लत बनी रहेगी। सबसे अधिक मुश्किलें तो यह है कि अधिकांश विद्यालयों में गणित और विज्ञान के शिक्षक नहीं है, जिनका विकल्प ढूंढ पाना भी मुश्किल है। प्रदेश में हाई स्कूल और इंटर राजकीय विद्यालय में संख्या लगभग दो सौ दो हज़ार तीन सौ दो है। इनमें से इंटर कॉलेजों की संख्या सात सौ अठानवे है। इनमें भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पंद्रह विषयों में एल टी ग्रेड के दो सौ दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर परीक्षा कराई थी। विडंबना यह है कि पेपर लीक हो जाने की वजह से हिंदी व सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट फंस गया है। बाद में आयोग ने तेरह विषयों का लगभग सात हज़ार चार सौ इक्यासी पदों के लिए रिजल्ट तो घोषित किया, लेकिन आश्चर्य की बात यह रही कि इसमें कंप्यूटर विज्ञान साथ में अगर हम बात करें गणित के दोस्तों सारे के सारे पद जो है खाली रह गए आप सभी के सामने। और इसी चीज़ को लेकर लगातार दोस्तों जो मामला है वो अभी लटका हुआ है। और अगर मैं बात करूँ हिंदी और सामाजिक को लेकर, उसका तो अभी तक परिणाम भी जारी नहीं किया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों कहीं ना कहीं परेशानी ये है कि इस परिणाम ने परीक्षा के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम भी सवाल खड़े किए हैं, लेकिन मूल समस्या परीक्षा परिणाम में विलंब की है, जिसको लेकर दोस्तों शिक्षक भर्ती में यदि इतना ही विलंब होता रहा तो राजकीय कॉलेजों में दोस्तों जो हाल है वो कैसे सुधर पाएगा और इसका खामियाजा छात्रों को भुगतना पड़ रहा है। सेम चीज़ अगर आप उनहत्तर हज़ार के अंदर जाइए, वहाँ पे भी दोस्तों कहीं ना कहीं उनहत्तर हज़ार वैकेंसी को इस आने वाली छः तारीख को दोस्तों जो है एक साल पूरा हो जाएगा। लेकिन एक साल के अंदर अगर हम प्रोसेस की बात करें तो एक कदम भी भर्ती आगे नहीं बढ़ पाई है, ना तो उत्तर कुंजी आई है और ना ही रिजल्ट जारी किया गया है। ये हाल है उत्तर प्रदेश की शिक्षक भर्तियों का, जो कि आप सभी को पता ही है, आप सभी देख तो सकते हैं, चाहे यूपी टीईटी हो या दोस्तों शिक्षक भर्ती हो, कोई भी दोस्तों बड़ी आसानी से नहीं हो पाती है जब तक कोर्ट में नहीं पहुंच जाती है। तो दोस्तों आने वाले समय के अंदर उम्मीद की जा रही है कि यूपी टीईटी साथ में जो शिक्षक भर्ती है वो जल्दी हो जाए, लेकिन ये सिर्फ उम्मीदें होती हैं, क्या समय पर हो पाएंगी ये तो आने वाला समय ही आप सभी को बताने वाला है। अब हम बढ़ते हैं दोस्तों अपनी अगली अपडेट की तरफ। अगली अपडेट है इंटरनेट बंद होने से बढ़ी ONLINE काउंसलिंग की तारीख। तो यहाँ पे दोस्तों साथ में दो अपडेट है। पहली अपडेट है शिक्षक भर्ती के आवेदन की तिथि यहाँ बढ़ चुकी है, तो पहले आप सभी यहाँ पे आकर के देख सकते हैं।
प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया की दोस्तों यहाँ बात की गई राज्य राज्य विश्वविद्यालय शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन की तिथि बढ़ाकर इकतीस दिसंबर कर दी गई है। पिछले दिनों इंटरनेट सेवाएं बंद होने के कारण विश्वविद्यालय प्रशासन ने यह निर्णय लिया है कि राज्य विश्वविद्यालय में शिक्षक भर्ती के लिए 22 नवंबर से ONLINE आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई थी। आवेदन की अंतिम तिथि 22 दिसंबर निर्धारित की गई थी, लेकिन 19 से 22 दिसंबर तक इंटरनेट सेवाएं पूरी तरह से बंद रहीं और बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों आवेदन करने से वंचित रह गए। अभ्यर्थियों ने राज्य प्रशासन के समक्ष यह समस्या रखी गई, जिसके बाद कुलपति प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव ने निर्देश में आवेदन पत्र ONLINE भरे जाने की अंतिम तिथि बढ़ाकर 31 दिसंबर तक दोस्तों जो है कर दी गई है। अगर रजिस्ट्रार शेषनाथ पांडे के दोस्तों अनुसार इन बातों को समझे तो जिन अभ्यर्थियों ने अब तक ONLINE आवेदन फॉर्म नहीं भरा है, वे ONLINE आवेदन फॉर्म भरकर उसी हार्ड कॉपी को लेकर दोस्तों स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से इकतीस दिसंबर तक विश्वविद्यालय को उपलब्ध करा सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ बात करें असिस्टेंट प्रोफेसर के चयनितों की दोस्तों सत्ताईस तक भरे विकल्प, कहीं ना कहीं दोस्तों आपका भी यहाँ पर समय बढ़ा दिया गया है, क्योंकि आप सभी को बताएं इंटरनेट सेवाएं बाधित होने हो जाने की वजह से दोस्तों जो है इस समस्या आप सभी के सामने आ रही थी। तो उसी का दोस्तों उच्च शिक्षा निदेशालय ने विज्ञापन संख्या 47 के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर चयनित अभ्यर्थी को ONLINE काउंसलिंग की तिथि बढ़ गई है। काउंसलिंग अब सत्ताईस दिसंबर तक चलेगी। काउंसलिंग की तिथि बढ़ने के कारण डाटा प्रोसेसिंग और परिणाम की तिथि भी दोस्तों आगे बढ़ाई गई है। साल के आखिरी में दिन अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी कर दिया जाएगा। प्रदेश के शासकीय महाविद्यालय में विज्ञापन संख्या 47 के तहत 35 विषयों के असिस्टेंट प्रोफेसर की 1150 पदों पर भर्ती होनी है। उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग अब तक 31 विषयों का अंतिम चयन परिणाम घोषित कर चुका है और इनमें से 25 विषयों से चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति के लिए उच्च शिक्षा निदेशालय ने 21 से 24 दिसंबर तक ONLINE काउंसलिंग कराने का निर्णय लिया था। लेकिन प्रयागराज में दोस्तों आप सभी को पता है इक्कीस से बाईस दिसंबर तक इंटरनेट सेवाएं बंद हो गई थी, जिसकी वजह से दोस्तों जो इसकी तारीख है पूरी तरीके से बढ़ा दी गई है। तेईस दिसंबर को दोपहर तक भी इंटरनेट सेवा बाधित रही। ऐसे में ONLINE विकल्प भरने के लिए अभ्यर्थियों के पास केवल एक दिन का समय शेष रह गया था। अगर अभ्यर्थी एक साल के ONLINE काउंसलिंग के तहत कॉलेजों के विकल्प भरते हैं तो Website पर अपलोड बढ़ जाता है और साथ में दोस्तों आप सभी के सामने ज़्यादातर अभ्यर्थी इससे वंचित भी रह जाते हैं। इसी के मद्देनज़र दोस्तों जो निदेशालय ने चौबीस से सत्ताईस तक ONLINE विकल्प भरने की तिथि बढ़ा दी गई है और अभी तक अगर आपने नहीं भरा तो आने वाले समय के अंदर जल्दी से जल्दी भर दें, क्योंकि आपके पास अभी भी दो दिन का समय शेष है। तो गाइस फिलहाल इस वीडियो के में सारी की सारी जितनी भी अपडेट थी मैंने आप सभी को प्रोवाइड कर दी है। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते हैं। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata, bye bye and thank you, thank you for watching this video.